फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और अपने घरों में सेफ होंगे। आपका स्वागत है अपने first in India YouTube channel पर। वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि भारत के पहले Field Marshal कौन थे। Field Marshal के बारे में जानने से पहले Field Marshal क्या होता है ये जानते हैं। Field Marshal पाँच सितारा जनरल ऑफिसर रैंक और भारतीय सेना में सर्वोच्च प्राप्त रैंक है। Field Marshal को जनरल से तुरंत ऊपर रैंक दिया गया है, लेकिन नियमित सैन सेना की संरचना में शामिल नहीं किया गया है। यह काफ़ी हद तक औपचारिक या युद्धकालीन रैंक है, जिसे केवल दो बार सम्मानित किया गया है। एक Field Marshal के प्रतीक में एक पार गए पार किए गए डंडों और एक कमल के पुष्पांजलि में कृपाण पर राष्ट्रीय प्रतीक शामिल है। Sam Manekshaw भारत के पहले Field Marshal थे। ध्यान दीजिएगा, Sam Manekshaw भारत के पहले Field Marshal थे और 1 जनवरी 1973 को यह रैंक उन्हें दी गई थी। दूसरे के एम K.M. cariappa थे, जिन्हें 15 जनवरी 1986 को यह रैंक प्रदान की गई थी। Field Marshal भारतीय नौसेना में बेड़े के एक एडमिरल और भारतीय वायुसेना में भारतीय वायुसेना के एक मार्शल के बराबर है। नौसेना में बेड़े के प्रशंसक को कभी सम्मानित नहीं किया गया, लेकिन वायुसेना में से अर्जन सिंह को वायुसेना के मार्शल के रूप में पदोन्नत किया गया था। Field Marshal की इतिहास के बारे में जानते हैं। आज तक केवल दो भारतीय सेना अधिकारियों को रैंक प्रदान की गई। यह पहली बार 1973 में Sam Manekshaw को दिया गया था और 1971 के भारतीय पाकिस्तान युद्ध में उनकी सेवा और नेतृत्व के लिए। 1971 में युद्ध के बाद प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने मानेकशॉ को Field Marshal के रूप में पदोन्नत करने और बाद में उन्हें रक्षा स्टाफ CDS के प्रमुख के रूप में नियुक्त करने का निर्णय लिया। 3 जनवरी 1973 को सेना अध्यक्ष COAS के रूप में उनके कार्यकाल के बाद मानेकशॉ को राष्ट्रपति भवन में आयोजित एक समारोह में Field Marshal के पद से सम्मानित किया गया था। चूँकि यह पहली नियुक्ति थी, इसलिए बेज और रिबन सहित रैंक की कई हकदारियाँ अभी तक काम नहीं कर रही थीं। मानेकशॉ की नियुक्ति से कुछ हफ्ते पहले Field Marshal के रैंक के बेज को दिल्ली छावनी में सेना की कार्यशाला में बनाया गया था। वे ब्रिटिश Field Marshal इंसिग्निया से प्रेरित थे।
यह रैंक प्राप्त करने वाले दूसरे व्यक्ति K.M. cariappa, जो भारतीय सेना के कमांडर इन चीफ के रूप में सेवा करने वाले पहले भारतीय थे, मानेकशॉ के विपरीत, जिन्हें अपनी सेवानिवृत्ति से ठीक पहले रैंक से सम्मानित किया गया था। Cariappa 1953 उन्नीस सौ तिरपन में पहले ही सेवानिवृत्त हो गए थे और चूँकि Field Marshal कभी सेवानिवृत्त नहीं होते, इसलिए सेवानिवृत्त अधिकारियों को यह रैंक नहीं दी जा सकती। लेकिन राष्ट्र के लिए उनके प्रदान की गई अनुकरणीय सेवा के लिए आभार के रूप में भारत सरकार ने पूर्व स्थापित मानदंडों को खारिज कर दिया और 15 जनवरी 1986 को राष्ट्रपति भवन में आयोजित एक विशेष निवेश समारोह में उन्हें Field Marshal के पद से सम्मानित किया। एक Field Marshal को चार सितारा जनरल का पूरा वेतन मिलता है और उनकी मृत्यु तक एक सेवारत अधिकारी माना जाता है। वे सभी औपचारिक अवसरों पर पूरी वर्दी पहनते हैं। इसके अतिरिक्त वे एक सचिवालय के साथ सेना मुख्यालय में एक कार्यालय भी चलाते हैं। इंसिग्निया। एक Field Marshal के प्रतीक में national emblem over a crossed baton और एक कमल के पुष्पांजलि में कृपाण पर राष्ट्रीय प्रतीक शामिल है। नियुक्ति के समय Field Marshal को गोल्ड टिप्ड बैटन दी जाती है, जिसे वे औपचारिक अवसरों पर ले जा सकते हैं। स्टार इंसिग्निया, जिसमें एक लाल पट्टी के ऊपर पांच सुनहरे सितारे होते हैं, उनका उपयोग कार पेनेंट्स, रैंक फ्लैग और गोरगेट पैच के रूप में किया जाता है। Field Marshal का flag, rank insignia, star insignia. Rank धारक Sam Manekshaw 1914 से 2008, जिसे सैम बहादुर, sam the brave के रूप में भी जाना जाता है, पहले भारतीय सेना अधिकारी थे जिन्हें Field Marshal के पद पर पदोन्नत किया गया था। 1 फरवरी 1935 को ब्रिटिश भारतीय सेना में शामिल हुए। 4 फरवरी 1934 को वरिष्ठता के साथ मानेकशॉ के विशिष्ट सैन्य करियर ने द्वितीय विश्व युद्ध में सेवा के साथ शुरुआत करते हुए चार दशकों और पांच युद्धों को अंजाम दिया। वह पहले रॉयल स्कॉट्स की दूसरी बटालियन से जुड़े थे और बाद में चौथी बटालियन में तैनात थे। बारहवीं फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट, जिसे आमतौर पर चौवन सिख रेजिमेंट के रूप में जाना जाता है।
मानेकशॉ उन्नीस सौ उनहत्तर में भारतीय सेना के आठवें सी ओ एस बन गए और उनकी कमान के तहत भारतीय सेना ने 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध में पाकिस्तान के खिलाफ सफल अभियान चलाया, जिसके कारण दिसंबर 1971 में बांग्लादेश की मुक्ति हुई। इस युद्ध के दौरान भारतीय सेना द्वारा हासिल किए गए निर्णायक परिणामों ने मानेकशॉ के कुशल नेतृत्व में राष्ट्र को आत्मविश्वास का एक नया अनुभव दिया और उनकी सेवाओं की मान्यता में जनवरी 1973 में भारत के राष्ट्रपति ने Field Marshal का पद प्रदान किया। बाद में उन्हें भारतीय भारतीय राष्ट्र के लिए उनकी सेवाओं के लिए क्रमशः दूसरे और तीसरे सबसे बड़े भारतीय नागरिक पुरस्कार पद्म विभूषण और पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। कोनेरा मंडप्पा cariappa K.M. cariappa भारतीय सेना के कमांडर इन चीफ के रूप में नियुक्त होने वाले पहले भारतीय थे। उनके प्रतिष्ठित सैन्य करियर में लगभग तीन दशक का समय लगा। cariappa एक दिसंबर 1919 को ब्रिटिश भारतीय सेना में शामिल हुए और उन्हें दो बटे आठ अठासी कर्नाटक इन्फेंट्री में अस्थायी द्वितीय लेफ्टिनेंट के रूप में नियुक्त किया गया। बाद में उन्हें दो बटे एक सौ पच्चीस नेपियर राइफल्स में स्थानांतरित कर दिया गया। फिर जून 1922 में वेल्स के सातवें prince of honour Dogra regiment और अंत में एक बटे सात राजपूत के लिए जो उनकी परमानेंट रेजिमेंट बन गई। वे पहले भारतीय अधिकारी थे जिन्हें स्टाफ कॉलेज क्वेटा में पाठ्यक्रम में भाग लिया, जो भारतीय सेना में एक बटालियन की कमान संभालने वाले पहले भारतीय थे। साथ ही Imperial College of Defence Camberley Britain में प्रशिक्षण पाठ्यक्रम से गुजरने वाले पहले दो भारतीयों में से एक थे। उन्होंने विभिन्न यूनिट और कमांड मुख्यालय और जनरल मुख्यालय नई दिल्ली में विभिन्न स्टाफ कैपेसिटी में काम किया। उन्होंने उन्नीस सौ सैंतालीस के भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान कश्मीर में भारतीय सेनाओं का नेतृत्व किया। वह सेना पुनर्निर्माण समिति की सेना उप समिति के सदस्य थे, जिसने उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के विभाजन के बाद ब्रिटिश भारतीय सेना को भारतीय और पाकिस्तानी सेनाओं में विभाजित किया था। उन्नीस सौ तिरपन में भारतीय सेना से सेवानिवृत्त होने के बाद उन्होंने उन्नीस सौ छप्पन तक ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में उच्चायुक्त के रूप में कार्य किया। राष्ट्र के लिए उनके द्वारा प्रदान की गई अनुकरणीय सेवा के लिए आभार के रूप में भारत सरकार ने Field Marshal का दर्जा 14 जनवरी उन्नीस सौ छियासी को अपने सत्तासीवें वर्ष में दिया।
Field marshal Sam Manekshaw के कुछ फोटोग्राफ्स, साथ में K.M. cariappa के कुछ फोटोग्राफ्स। आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। Please like, share and subscribe the channel. आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर आप किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट में मुझे बताएं। आपको कैसी वीडियो, ये वीडियो लगी है मुझे कमेंट करके बताइए। बहुत बहुत धन्यवाद।